प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज का हमारा टॉपिक है अध्याय छः, रैखिक असमिकाएँ भाग दो। इसमें हम पढ़ेंगे एक चर राशि के रैखिक असमिकाओं का आलेखीय हल, दो चर राशियों के रैखिक असमिकाओं का आलेखीय हल, यानी हमने रैखिक असमिकाओं के आलेख यहाँ बनाने हैं। रैखिक असमिकाओं के हल का आलेखीय निरूपण। बच्चों, रैखिक असमिकाओं के आलेख बनाने के लिए हमें कुछ नियमों का प्रयोग करना पड़ता है, जो कि हमारे कक्षा 10 में जो हम आलेख बनाते थे उनसे थोड़े से अलग हैं। कक्षा 10 में हमने इस तरह के आलेख बनाए हुए हैं, तो यहाँ पे हम क्या प्रयोग करेंगे? ए, एक अथवा दो चरों वाली रैखिक असमिका के हल का किसी तल में आलेखीय निरूपण करने के लिए हम निम्नानुसार बढ़ते हैं। एक, यदि असमिका में बड़ा है या बराबर है अथवा छोटा है या बराबर है के चिन्ह हों तो संबंधित रेखा के आलेख को एक मोटी रेखा के रूप में खींचते हैं। जैसे हम आलेख बनाएंगे तो जो रेखा आएगी उसको हम मोटी रेखा के रूप में खींचेंगे, जो यह सूचित करता है कि रेखा के बिंदु हल समुच्चय में सम्मिलित हैं। यानी कि यहाँ पे जो बिंदु आएंगे, रेखा के ऊपर जो बिंदु हैं, जो आलेख को बनाने के लिए हमने खींचे हैं, वो भी इस बिंदु हल के समुच्चय में सम्मिलित हैं। दो, यदि असमिका में बड़ा है अथवा छोटा है के चिन्ह हो तो हम संबंधित रेखा के आलेख को एक बिंदुकित रेखा के रूप में खींचते हैं, जो यह सूचित करता है कि रेखा के बिंदु हल समुच्चय के में सम्मिलित नहीं है। जैसे हम कोई आलेख बनाएंगे बच्चों, तो उसको बिंदुकित रेखा के रूप में हमने खींचना है। इस रेखा के ऊपर जो बिंदु आएंगे वो बिंदु इस समुच्चय हल में सम्मिलित नहीं होते। जो जब हमारे पास असमिका के अंदर छोटा है या बराबर है, बड़ा है या बराबर है के चिन्ह आएंगे तो हम एक मोटी रेखा आलेख के रूप में खींचेंगे और उसके ऊपर के जो बिंदु हैं वो बिंदु भी हमारे हल के अंदर हैं। और जब हमारी असमिका के अंदर सिर्फ छोटा है या बड़ा है के चिन्ह आएंगे तो हम आलेख को एक बिंदु की रेखा के रूप में खींचेंगे। इस बिंदु की रेखा के ऊपर के जो बिंदु होंगे वो इस हल समुच्चय में सम्मिलित नहीं होते हैं। बच्चों, आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं।
उदाहरण एक, तीन एक्स प्लस दो वाई बड़ा है छः को आलेखीय विधि से हल कीजिए। तीन एक्स प्लस दो वाई बड़ा है छः, इसका आलेख बनाने के लिए पहले हमें इसे एक समीकरण में बदलना पड़ता है। तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर छः। बच्चों, इस तरह के समीकरणों का आलेख हमने कक्षा दस में बनाया हुआ है। तो यहाँ से हम x या y किसी एक का मान निकालते हैं। तो मैंने यहाँ पे x का मान निकाला है, x बराबर छः माइनस दो वाई बटे तीन आ गया। अब हम क्या करेंगे, y के अलग अलग मान जैसे तीन, जीरो, माइनस तीन यहाँ भरेंगे और x के मान हमारे पास आते जाएंगे। मान लो मैंने सबसे पहले y का मान तीन भरा, y का मान मैं यहाँ तीन भरूंगा तो x बराबर मेरे पास आ जाएगा छः माइनस दो वाई, y की जगह क्या भरना है तीन, गुना में तीन बटे में तीन, छः माइनस छः बटे में तीन, छः माइनस छः जीरो, जीरो भाग तीन बराबर आ गया जीरो। अब y का मान हम जीरो भरेंगे, y का मान जीरो, x बराबर छः माइनस दो गुना जीरो, y की जगह मैंने क्या भर दिया जीरो बटे में तीन, तो छः माइनस जीरो बटे में तीन कितना आ गया बच्चों दो, x का मान आ गया दो। जब मैं y का मान माइनस तीन भरूंगा तो x मेरे पास आ जाएगा छः माइनस दो गुना में माइनस तीन बटे में तीन बराबर आ जाएगा माइनस दो गुना माइनस तीन बच्चों छः, तो छः प्लस के छः हो गए, छः प्लस छः बारह, तो बारह बटे तीन बराबर आएगा चार, तो माइनस तीन के लिए x का मान आ गया चार। तो मेरे पास ये सारणी आ गई। इस सारणी में हमारे पास कुछ बिंदु हैं जिसमें x का मान जीरो, y का तीन, x का दो, y का ज़ीरो, x का चार और y का माइनस तीन। इन बिंदुओं को लेके मैं एक आलेख खींचूंगा। बच्चों हमारे पास ये वाले बिंदु आ गए थे x और y के। तो इसका आलेख खींचने के लिए पहले हम इस बिंदु को लेके चलते हैं, x का मान जीरो और y का मान तीन। तो x का मान जीरो यहाँ पे, y का मान तीन, ये वाला बिंदु आ गया मेरे पास। फिर दूसरा है x का मान दो और y का जीरो, तो ये वाला बिंदु आ जाएगा। फिर तीसरा है x का मान चार और y का मान माइनस तीन, ये बिंदु आ जाएगा बच्चों। अब इसे हमने एक बिंदु की रेखा में से मिलाना है। इन सभी बिंदुओं को A, B और C को हमने बिंदु की रेखा से मिलाना है। इसको बिंदु की रेखा में क्यों मिलाना है, क्योंकि हमारे पास वहाँ पे बड़ा है का चिन्ह था।
अगर बड़ा है या बराबर है या छोटा है या बराबर है का चिन्ह होता तो हम यहाँ पे एक मोटी रेखा खींचते, लेकिन अगर सिर्फ बड़ा है या सिर्फ छोटा है का चिन्ह होगा तो हम बिंदुकित रेखा यहाँ खींचेंगे। बच्चों, अब ये जो ग्राफ हमारे पास आया है, इसमें इस रेखा के ऊपर जो बिंदु हैं वो तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर छः के लिए हैं, यानी समीकरण के लिए हैं। इस रेखा के ऊपर बिंदु समीकरण के लिए हैं। हमने असमिका निकाय का हल खींचना है। असमिका तीन एक्स प्लस दो वाई बड़ा है छः से, इसका हल खींचना है। तो उसके लिए इस रेखा के इस तरफ भी कुछ बिंदु हैं, जैसे ये वाले बिंदु, और इस रेखा के इस तरफ भी कुछ बिंदु हैं। तो या तो मेरा हल क्षेत्र ये वाले बिंदु होंगे या ये वाले बिंदु होंगे बच्चों। अब हमने देखना है कि ये वाले बिंदु हमारे हल में आएंगे या ये वाले बिंदु हमारे हल में आएंगे। अगर ये वाले बिंदु हमारे दी हुई असमिका को संतुष्ट करेंगे तो ये बिंदु हमारा हल हैं, ये वाले सारे बिंदु जितने भी बिंदु इस तरफ हैं वो बिंदु हमारा हल होंगे। या अगर इनमें से ये वाले बिंदु हमारी दी गई असमिका को संतुष्ट करेंगे तो ये वाला बिंदु हमारा हल होंगे। आइए देखते हैं किस तरफ के बिंदु संतुष्ट करते हैं। तीन एक्स प्लस दो वाई बड़ा है छः से, ये हमें दी असमिका दी गई थी। अब हमने क्या करना है कि कोई एक इस रेखा के इस तरफ या उस तरफ, इस तरफ या उस तरफ का कोई एक बिंदु लेके इस असमिका में भर के देखते हैं। मान लो मैं इस तरफ का कोई बिंदु ले लूं, एक और एक ले लिया, मान लो मैंने बिंदु ले लिया एक और एक, x का मान भी एक और y का मान भी एक। मैंने इस रेखा के इस तरफ एक बिंदु एक एक ले लिया। इस एक एक बिंदु को मैं इस असमिका में भरूंगा, यानी x का मान एक और y का मान एक। तो x का मान एक, y का मान एक बड़ा है छः से, तीन प्लस दो पाँच बड़ा है छः से। बच्चों ये मान हमारी दी गई असमिका को संतुष्ट नहीं करता। जब इस इधर वाला कोई भी बिंदु दी गई असमिका को संतुष्ट नहीं कर रहा तो इसका मतलब उधर वाले बिंदु हमारी असमिका को संतुष्ट करेंगे। देखते हैं, मान लो इधर मैं कोई बिंदु ले लूं, तीन और तीन ले लेते हैं, तीन और तीन कोई बिंदु मैं उस तरफ लेके चलता हूं, तो तीन गुना में तीन प्लस दो गुना में तीन बड़ा है छः से। बच्चों ये क्या आ जाएगा, तीन गुना तीन नौ, नौ और तीन गुना दो छः, नौ प्लस छः पंद्रह, पंद्रह बड़ा है छः से, जो कि सत्य है। इसका मतलब उधर वाला बिंदु इस असमिका को संतुष्ट कर रहा है। तो हमने इधर वाले जो हमारे बिंदु हैं, सभी बिंदु हमारी दी गई असमिका का हल हैं। तो बच्चों इसको देखने के लिए हमें कोई एक बिंदु की ज़रूरत होती है। मैंने जैसे आपको दो बिंदु भर के दिखाए हैं, आपने दो बिंदुओं का प्रयोग नहीं करना, आप एक ही बिंदु से पता कर सकते हो। जैसे आपने एक एक बिंदु भरा था, एक एक बिंदु भरने से हमें पता लग गया कि इधर वाला बिंदु जो है दी गई असमिका को संतुष्ट नहीं करता। तो अगर इधर वाला बिंदु इस असमिका को संतुष्ट नहीं कर रहा तो उधर वाले करेंगे, अगर उधर वाले करेंगे तो वो हमारा हल है। उस तरफ के भाग को हमने छायांकित करना है, जैसे यहाँ पे नीले रंग से किया हुआ है। आप पेंसिल से शेड कर सकते हो, आप बिल्कुल इस तरह की लाइनें भी बना सकते हो। तो ये वाला जो भाग सारा आ गया, ये हमारा हल क्षेत्र है। तो हमने इस दी गई असमिका को आलेखीय विधि से हल करना था। हल कर, करते हुए हमें पता चला कि इधर वाले सारे बिंदु जो हैं इस दी गई असमिका को संतुष्ट कर रहे हैं, तो इधर वाले सारे बिंदु, सभी बिंदु हमारी दी गई असमिका का हल हैं। आइए बच्चों इसे एक और उदाहरण से देखते हैं। द्विमीय तल में असमिका तीन एक्स प्लस चार वाई छोटा है या बराबर है बारह से को आलेखन विधि से हल कीजिए। बच्चों यहाँ पे छोटा है या बराबर है का चिन्ह है, इसलिए यहाँ जो आलेख आएगा वो एक मोटी रेखा के रूप में आएगा। तीन एक्स प्लस चार वाई छोटा है या बराबर है बारह से। इसका आलेख खींचने के लिए पहले हम इसको एक समीकरण के रूप में बदलेंगे। तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर बारह। तो बच्चों यहाँ से x या y किसी एक का मान आपने निकालना है। तो मान लीजिए हमने x का मान निकाला है तो 12 माइनस चार वाई बटे में तीन। अब यहाँ पे y के अलग अलग मान हम भरेंगे और x के मान हमारे पास आते जाएंगे। Y का मान तीन ले लें, तो यहाँ पे y का मान हमने तीन भरना है, तो x बराबर आ जाएगा बारह माइनस चार गुना तीन बटे में तीन बराबर। बच्चों बारह माइनस चार गुना तीन भी बारह होते हैं, तो बारह माइनस बारह जीरो, जीरो बटे तीन आ गया जीरो। तो x का मान मेरे पास जीरो आ गया। Y के तीन के लिए x जीरो आ गया। अब y का मान जीरो भर के देखते हैं। Y का मान जब आप जीरो भरोगे तो x बराबर बारह माइनस चार गुना जीरो बटे में तीन, तो ये चार गुना जीरो जीरो, तो बारह बटे तीन रह जाएगा। बारह बटे तीन कितना होता है बच्चों, चार। तो x के जीरो, जो x का चार आ गया y के जीरो के लिए। अब y का मान छः भरेंगे। Y का मान जब आप छः भरोगे तो x आ जाएगा बारह माइनस चार गुना छः बटे में तीन, बारह माइनस चौबीस बटे में तीन, यानी कि माइनस बारह बटे में तीन। माइनस बारह बटे तीन कितने होते हैं बच्चों? माइनस के चार। तो y के छः के लिए x कितना आ गया? माइनस चार। अब ये हमारे पास तीन बिंदु आ गए। इन तीन बिंदुओं से हमने इसका आलेख खींचना है। तो बच्चों ये तीन बिंदु से हम आलेख खींचेंगे। पहला है x की ज़ीरो और y का तीन, तो x का ज़ीरो यहाँ से और y का तीन ये वाला बिंदु आ गया। फिर x का चार है और y का ज़ीरो ये बिंदु आ गया, और फिर x का माइनस चार और y का छः, y का छः यहाँ पे आ गया। तो ये मेरे पास C बिंदु आ गया। क्योंकि यहाँ पे छोटा है या बराबर है था, तो यहाँ पे हम मोटी रेखा ग्राफ के रूप में खींचेंगे। अब छोटा है या बराबर, तो इसका मतलब जो ये वाले बिंदु हैं ये भी हमारे असमिका के हल में सम्मिलित हैं, ये भी इस दी गई असमिका को संतुष्ट करेंगे। बच्चों अब हमने ये देखना है कि इस रेखा के इधर वाले बिंदु हमारी असमिका का हल बनते हैं या इधर वाले बिंदु, सभी बिंदु हमारी असमिका का हल बनते हैं। तो बच्चों मैंने आपको समझाया था कि इस रेखा के इधर या उधर किसी एक तरफ आपने एक बिंदु ले लेना है। मान लो मैं बिंदु ले लूं एक और दो, एक और दो, एक बिंदु मैंने इस रेखा के इस तरफ निचले हिस्से की तरफ ले लिया। तो इस एक और दो बिंदु को मैं दी गई असमिका में भर के देखता हूं। अगर ये बिंदु उस दी गई असमिका को संतुष्ट करेगा तो इस इधर वाले सारे बिंदु हमारा हल होंगे। अगर ये संतुष्ट नहीं करता तो उस तरफ वाले बिंदु हमारा हल होंगे। तो पहले देखते हैं इस बिंदु को भर के, तीन एक्स प्लस चार वाई छोटा है बराबर है बारह से। यहाँ पे बिंदु हमने एक और दो भरना है, x का मान एक और y का मान दो। x का मान एक भरेंगे, y का मान दो भरोगे, छोटा है बराबर है बारह से। तो तीन और आठ ग्यारह, ग्यारह छोटा है बराबर है बारह से। तो ग्यारह जो है बारह से छोटा होता है, इसका मतलब ये वाला बिंदु इस दी गई असमिका को संतुष्ट कर रहा है। अगर ये कर रहा है तो सभी बिंदु जो भी कहीं भी हों वो सभी बिंदु इस दी गई असमिका को संतुष्ट करेंगे। इसका मतलब इधर वाले बिंदु हमारा जो है वो हल है। तो इसको इस तर, तरफ वाले हिस्से को हमने छायांकित करना है। देखें छायांकित करके किस तरह बनता है ये।
तो बच्चों, इस तरफ वाले बिंदु हमारा जो था हल था, तो इधर वाले बिंदुओं को हमने छायांकित कर दिया। तो आप इसको पेंसिल से शेड करके दिखा सकते हो कि इस आलेख का इधर वाला हिस्सा, निचला हिस्सा जो है हमारे दी गई असमिका का हल है। उदाहरण तीन, द्विमीय तल में असमिका तीन एक्स माइनस छः बड़ा है बराबर है जीरो को आलेखन विधि से हल कीजिए। बच्चों, इस असमिका में एक ही चर है x, तीन एक्स माइनस छः, तीन एक्स माइनस छः बड़ा है बराबर है जीरो से, तो यहाँ पे एक ही चर है। ये एक चर वाली असमिका का एक उदाहरण है। आइए इसका ग्राफ देखते हैं कैसे आता है। इस छः को उस तरफ ले जाएंगे, तीन एक्स बड़ा हो गया बराबर हो गया छः से, x बड़ा है बराबर है दो से। अब यहाँ पे x बड़ा है या बराबर है दो से, y का मान कुछ भी हो सकता है, x का मान हमारे पास दो या दो से बड़ा होगा। तो इसका आलेख खींचने के लिए ये हमारा x एक्सिस और ये y, ये मूल बिंदु जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच और इधर माइनस वाले बिंदु आ जाएंगे, माइनस दो, माइनस तीन, वाई एक्सिस में ऊपर प्लस के आते हैं एक, दो, तीन, चार, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार एंड सो ऑन। अब x बड़ा है या बराबर है दो से, देखो बच्चों इसमें x आ रहा है तो इसका जो आलेख होएगा वो y अक्ष के समांतर होगा। अगर मैं इसकी सारणी बनाऊं, यहाँ पे x का मान हमने दो ही लेके चलना है, x बराबर है दो से, क्योंकि जब हम असमिका का आलेख बनाते हैं तो पहले उसे समीकरण के रूप में बदलते हैं। इसको जब मैं समीकरण के रूप में बदलूंगा तो x बराबर दो बनेगा। तो x का मान तो हमारे पास यहाँ दो ही रहेगा, y का मान कुछ भी हम ले सकते हैं। मान लो y का मान ज़ीरो ले लूँ, y का मान तीन ले लूँ, y का मान एक ले लूँ, कुछ भी आप कुछ भी ले सकते हो। तो इस इन बिंदुओं के लिए अगर मैं ग्राफ बनाऊंगा तो x का दो और y का ज़ीरो, ये वाला बिंदु आ जाएगा मेरे पास, x का दो और y का तीन, ये बिंदु आ जाएगा।
ये बिंदु, एक ये बिंदु, x का दो और y का एक, एक ये बिंदु आ जाएगा। जब मैं इन तीनों बिंदुओं को मिलाऊंगा तो जो रेखा यहाँ पे आएगी वो y अक्ष के समांतर आएगी। बच्चों इस बात को याद रखना है आपने, जब अकेला x आ रहा है यहाँ पे तो जो आपका आलेख आएगा वो y अक्ष के समांतर आएगा, और जब यहाँ पे अकेला y होता, y होता तो उसका आलेख x अक्ष के समांतर आता। अब यहाँ पे देखो, क्योंकि बड़ा है या बराबर, बराबर का चिन्ह भी था तो हमने यहाँ पे ग्राफ को एक मोटी रेखा से बनाना है। तो ये वाला जो ग्राफ है हमारे पास, ये लाइन जो आ रही है ये उन बिंदुओं के लिए आ रही है जहाँ पे x बराबर दो है, लेकिन हमारे पास क्या है, x बड़ा भी है दो से, x दो से बड़ा है। अब देखो बच्चों, इस x, इस अक्ष पे x दो से बड़ा किस तरफ है, यहाँ पे x दो है, यहाँ पे x तीन चार पाँच, तो इस तरफ जो x आ रहा है वो हमारे पास दो से बड़ा आ रहा है। तो दो से बड़े के लिए हमारे पास छायांकित भाग जो होगा इस रेखा के दाईं तरफ का होगा। इधर वाले जो सारे बिंदु हैं वो हमारे इस असमिका का हल होंगे। बच्चों आइए देखते हैं, x छोटा है बराबर है जीरो से, बड़ा है बराबर है जीरो से, या y छोटा है बराबर है जीरो से, y बड़ा है बराबर है जीरो से के आलेख किस तरह के आते हैं। बच्चों अगर मैं इसका आलेख खींचूं, x छोटा है या बराबर है जीरो से, तो x छोटा है या बराबर है जीरो से, ये x अक्ष हो गया, ये y अक्ष हो गया। तो जब x की बात कर रहे हैं तो उसका ग्राफ जो आएगा उसका आलेख y अक्ष बनेगा। अभी मैंने बच्चों आपको बताया था जब अकेला x होता है तो जो हमारा आलेख आता है वो y अक्ष के समांतर आता है। यहाँ पे x छोटा है बराबर है जीरो से, तो आलेख बनाने के लिए x बराबर जीरो ले लेंगे। तो x बराबर जीरो का मतलब x का मान जीरो है, y का कुछ भी हो सकता है। तो ये वाली जो y अक्ष है ये मेरे पास इस x छोटा है या बराबर है जीरो के लिए एक आलेख बनेगा। अब छोटा x, x जीरो से छोटा है, जीरो से छोटा x किस तरफ है, इस तरफ, क्योंकि इस तरफ हमारे पास ऋणात्मक नंबर होते हैं, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन। उस तरफ धनात्मक एक, दो, तीन। उस तरफ जो एक, दो, तीन है वो संख्याएं जीरो से बड़ी हैं, लेकिन हमें क्या चाहिए, x छोटा है जीरो से, तो छोटे संख्याएं x की जो हैं इस तरफ आएंगी। तो ये वाला जो बाईं तरफ का हिस्सा हो गया हमारे पास आलेख का, वो हमारे उधर उधर वाले सारे बिंदु हमारे इस आलेख का हल हैं। X बड़ा है बराबर है जीरो से, इसी तरह बच्चों हमारे पास x बड़ा है बराबर है जीरो से का हल इस तरफ आएगा, x बड़ा है बराबर है जीरो से। और फिर y की बात करें तो y अगर जीरो से छोटा लेके चलूँगा तो y ज़ीरो से छोटा नीचे की तरफ होता है, माइनस एक, माइनस दो, उसका जो ग्राफ है उसके छायांकित भाग इस x अक्ष के नीचे की ओर आएगा। Y बड़ा है बराबर है जीरो से, बड़ा y ऊपर की तरफ होता है तो इसका जो ग्राफ आएगा इसका शेडिंग ऊपर की तरफ आएगी, इसका छायांकित भाग ऊपर की तरफ बनेगा। तो बच्चों इन चारों को हम आगे प्रयोग करेंगे। ये वाली जो दो असमिकाएं हैं, x बड़ा है बराबर है जीरो और y बड़ा है बराबर है जीरो, ये अगले प्रश्नों में भी प्रयोग हम करेंगे। बच्चों आइए हम गृह कार्य को देखते हैं। गृह कार्य, निम्नलिखित असमिकाओं को आलेखन विधि से द्विमीय तल में निरूपित कीजिए। भाग एक, x प्लस वाई छोटा है पाँच से। भाग दो, दो एक्स प्लस वाई बड़ा है बराबर है छः से। भाग तीन, तीन वाई माइनस पाँच एक्स छोटा है बराबर है तीस से। भाग चार, भाग चार वाई छोटा है माइनस दो से। बच्चों अब इसमें अकेला y है तो इसमें आपका जो आलेख आएगा वो x अक्ष के समांतर आएगा। भाग पाँच में अकेला x है, x बड़ा है चार से। भाग छः, y प्लस आठ बड़ा है बराबर है दो एक्स से। तो बच्चों ये प्रश्न आपने गृह कार्य के रूप में हल करने हैं। बच्चों उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये अध्याय समझ आ गया होगा। धन्यवाद।